आप सुन रही हैं booksinvoice.com आईए सुनते हैं दिनकर बेडेकर की कहानी अकेले पन का एहसास हमेशा की तरह दोस्त से मुलाकात हुई ओफिस एक ही है इसलिए रोज मिलते हैं ऐसी मुलाकात एक आदत सी हो गई है कभी मिल नहीं पाए तो दिन अधूरा लगता है ओफिस के क्यांटीन में एक कोने में आसपास के कुलाहल रोज मर्रा के चेहरों को भुला कर किसी नए विशे पर बात करना रिफ्रेशिंग लगता है किताबों में सिनेमा में उसकी खास रुची है इन दोनों विश्यों के संबंद में दुनिया भर में जो भी नया घट रहा है उसकी जानकारी उसे रहती है सबसे एहम बात ये है और अधिक सुनने के लिए लॉगन करें www.booksinvoice.com सुनते रहें अपनी कहानी